Hi friends, welcome to my channel Stock Rider. So friends, stock analysis video में आपका स्वागत है। और स्टॉक के एनालिसिस से पहले उन सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशंस जिन लोगों ने मेरी कुछ वीडियोस लास्ट वीक में जो पब्लिश हुई थी, चाहे एम एन एम फाइनेंस हो, हीरो मोटर कॉर्प हो, आई ओ एल सी पी हो, बोश हो, Godrej properties, I D F C, Dixon, Biocon, L N T, Manappuram, बहुत सारी स्टॉक्स की वीडियोज़ मैंने पब्लिश की थी लास्ट टू थ्री डेज़ में। जिन लोगों ने इन वीडियोस की प्रॉपर एनालिसिस देखी होगी, उन्होंने एंट्री ली होगी। आज अगर उन्होंने प्रॉफिट बुक किया है या वो प्रॉफिट में है तो हिट द लाइक बटन और अपने कमेंट में आप पोस्ट कीजिए आपका क्या एक्सपीरियंस रहा। Happy Krishna Janmashtami to all. और फ्रेंड्स, एक और कॉन्ग्रेचुलेशंस, निफ्टी ने ऑल टाइम हाई फिर से लगा दिया है। आज निफ्टी ने ऑल टाइम हाई लगाया है सोलह हज़ार नौ सौ इक्यावन का और क्लोजिंग दी है सोलह हज़ार नौ सौ इकतीस पे। सो ये भी एक कॉन्ग्रेचुलेशंस की न्यूज है। तो चलते हैं स्टॉक के बारे में बात करते हैं। स्टॉक का नाम है central depository services India limited. 52 week का हाई है 1579, 52 वीक का लो है 396। इस स्टॉक के बारे में अभी कोई भी डिटेल अवेलेबल नहीं है कि कितनी क्वांटिटी ट्रेड हुई, डिलीवरी क्वांटिटी कितनी है, परसेंटेज ऑफ डिलीवरी कितनी है, क्योंकि ये स्टॉक बीई कैटेगरी का है और बीई कैटेगरी का अगर आपको नहीं पता है, एक बार गूगल में आप सर्च कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा। बीई मीन्स बुक एंट्री। जैसे एप्पल की वीडियो में मैंने बताया था, BE means book entry. Book entry का मतलब होता है वो स्टॉक्स जिनमें आप इंट्राडे नहीं कर सकते, इसलिए उनका डेटा अवेलेबल नहीं होता है एनएसई की वेबसाइट पे। ये है इनकी वेबसाइट C D S L India dot com. आप एक बार जाकर इस वेबसाइट पे पढ़ सकते हैं। वैसे आप सबको पता है, जो लोग स्टॉक मार्केट में हैं सबके पास में सी डी एस एल के मैसेज आते हैं डेली। Demat अकाउंट इंक्रीज हो रहे हैं, लोग Demat Account बहुत ज़्यादा ओपन करा रहे हैं जब से लास्ट ईयर से। लास्ट ईयर कोविड के टाइम से बहुत ज़्यादा Demat अकाउंट्स ओपन हुए हैं, तो सी डी एस एल का जो शेयर है वो बहुत ऊपर चला गया है। ये है इस स्टॉक के बारे में एक न्यूज़। एच डी एफ सी ने अभी पाँच दिन पहले two point two one percent जो स्टेक था वो सेल कर दिया था। ये न्यूज़ आप India info nine dot com website पर पढ़ सकते हैं जाके। स्टॉक के बारे में बात करेंगे, मार्केट कैप है बारह हज़ार दो सौ सात करोड़ की, प्रमोटर्स की holding twenty percent, debt zero, pledge percentage zero, लेकिन शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी करंटली अवेलेबल नहीं है इस कंपनी के बारे में। तो ये है इसी स्टॉक का वनडे का चार्ट, और वनडे के चार्ट में आर एस ए चल रही है 49.5, पंद्रह सौ उन्यासी से ये शेयर गिरा, उसके बाद में एक हज़ार निन्यानवे पे आ गया। 1500 के आसपास में टेलीग्राम मेंबर्स पूछ रहे थे सर सी डी एस एल में बाइंग कर लें। मैंने तब भी बोला था सर ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है और टॉप पे मैं किसी भी शेयर की बाइंग रिकमेंडेशन नहीं दूंगा, क्योंकि जो स्टॉक भाग रहा है उसको भागने दो, कब देखते हैं कब तक भागेगा। वैसे भी मैं भागते हुए घोड़े पे कभी बैट नहीं लगाता क्योंकि वो बहुत जल्दी थक जाएगा, इसलिए मैंने उस टाइम पे वेट कराया सबको। और जब ये स्टॉक नीचे आ गया 1099 के आसपास में, उसके बाद इसी स्टॉक ने 3-4 दिन कंसोलिडेट किया। कंसोलिडेट करते ही मैंने 1200 के या 1190 के लेवल के आसपास में अपने टेलीग्राम मेंबर्स को बोल दिया था कि आप बाय करके होल्ड कर लीजिए। स्टॉक थ्री टू फाइव नहीं, आपको बहुत अच्छे रिटर्न दे जाएगा यहाँ से। और अभी सबका होल्ड है। ग्यारह सौ नब्बे पे किसी ने लिया था, बारह सौ पे भी लिया था और अभी सब प्रॉफिट में है। जितने मैंने स्टॉक्स की वीडियो बनाई है, सारे स्टॉक्स प्रॉफिट में है। कोई दो परसेंट अप है, कोई तीन परसेंट अप है। तो देखिए, अभी इस स्टॉक में क्या करना चाहिए। जो लोग बहुत पहले से इस स्टॉक में इन्वेस्टेड हैं वो आज भी प्रॉफिट में होंगे, लेकिन जिन लोगों ने इस स्टॉक को ऊपर के लेवल बाय कर लिया है वो लोग अभी प्लीज़ पैनिक मत कीजिए। स्टॉक बहुत अच्छा है, बहुत पोटेंशियल है इस स्टॉक में, आप होल्ड करके रख सकते हैं, बहुत ऊपर तक जाएगा ये स्टॉक भी। अभी जो लोग इस स्टॉक में फ्रेश बाइंग देख रहे हैं, देखिए अभी ये बारह सौ बाईस पॉइंट अस्सी पे बंद हुआ है। आपको बारह सौ या बारह सौ दस यहाँ पे मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, वरना करंट मार्केट प्राइस पे आप बाय कर सकते हैं। और इस स्टॉक को आप होल्ड करके रख लीजिए, बहुत अच्छा प्रॉफिट बना के देगा। अगर आप होल्ड नहीं कर सकते हैं, आप सेम मेरी स्ट्रेटजी को फॉलो करना चाहते हैं, थ्री टू फाइव परसेंट की स्ट्रेटजी, वो भी फॉलो कर सकते हैं। लेवल्स मैं आपको बता देता हूँ, पहला ऊपर का जो लेवल होगा यहाँ से तेरह सौ दस के आसपास में जाएगा, उसके बाद में ये स्टॉक चौदह सौ तीस और देन ऑल टाइम हाई, ये इसके टारगेट्स रहेंगे। प्लीज़ आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए। आपको बाय करना है नहीं करना है वो आप पे डिपेंड है, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरी एनालिसिस थी वो मैंने आपको बता दी, लेवल्स आपको बता दिए। फिर से मैं बता रहा हूँ, मेरी स्ट्रेटजी सेम है, मुझे किसी भी स्टॉक में three to five percent profit दिखेगा मैं एग्जिट कर जाऊंगा। सो फ्रेंड्स, ये थी मेरी इस स्टॉक की बेस्ट एनालिसिस। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई क्वेरी क्वेश्चन है कमेंट कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ डिसलाइक कीजिए, आपके डिसलाइक्स मुझे मोटिवेट करते रहेंगे और मैं अपने स्टॉक्स की एनालिसिस में प्रोफिशिएंसी लाता रहूँगा। So thank you friends, thanks a lot, bye bye for now.